अरे गेरी गेरी विर्खा भाला ते पाच्छा कहीं आजा अरे गेरी गेरी विर्खा भाला ते पाच्छा कहीं आजाओ अमने सांची सांची बाती बता रोजियो आ योगे साथ में अरे गेरी गेरी विर्खा भाला ते पाच्छा कहीं आजाओ सांची सांची बाती बता रोजियो अमा खमा खमारे खवरे अजिमा रोणी चिरा राजा हेलो सांबलो जियो अमा खमा खमारे खवरे अजिमा रोजियो अब गेरी गेरी विर्खा भाला पाच्छा कहीं आजाओ अजमारे खवरे खमारे गेरी अजाओ और आज कैसे भाला ने खवरे खमारे खावरे खुलाया खमारे कहीं आज़ए और अजमाल जी महाराज रहे सामने हाथ जोड रुके हो कि बाप जी आप तो ठाको रो आप तो मालिको आप तो अंदाता हो पर अरे थे तो अजमाल जी भीड़ा बांजी आख कही जो ठे तो अजमाल जी भीड़ा बांजी आख कही जो भारा सुगन खराब घणा हो याजी ओ सुगन खराब घणा पूरा जी ओ खमा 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 खमारे कबर अजी महाल जी रुनी चिरा राजा हे लो साम्बलो जी ओ अंदाता आप तो मालिक हो पर अंदाता आप बांजिया हो और बांजिया आद्मीरा सुगन लेर खेत में जाने सुग बढ़िया है कि घड़े आराम करो क्योंकि थारा सुगना सु कई निपजनो तो नहीं और थारा जड़ा बांजिया आद्मीरा सुगन लेर खेत में में जाने सु मतलब कई अब देखो करसा आवलक आवलक शब्द के दिया अजमाल जी महाराज रे पेरों निचों बात सुड़ और धरती निकल गई कि सामने आडा टोडा बोलता बोलता अपने घर चलया गया अजमाल जी महाराज दिरे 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 अपने घर पहुंचा जब पती देव ने मेनादे जी उदास देख्या तो पोल दियो पिया जी ओ सजना आप यूँ आज बिलका बिलका लाग रहाओ कहीं बात है आप बड़ा धुखी हो आप मने बोलो अजमाल जी महाराज रे आँख्या मुआसू आगया भोली राणी बान जीयों के वेरे मारो मुख्य नहीं देख्ये अरे बान जीयों के वेरे मारो मुख्य नहीं देख्ये एड़ा कई पाप कमाला जीयो अमठ खमा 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 रे कबर अचि माला रूणी चिरा लाजा है लोग शामब लो जीयों कमा खमा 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 रे कबर अचि माला देखिए अजमाल जी महराज रोता थका आख्या में आशोरी लड़ी बेवे अपनी राणी मेना दिने केने लागा बुला राणी इन सु चोको है कि भगवान मने दुनियाउं उठा ले बांजिया बांजिया करे देखिए जब कभी भी आपके हमारे गर में कभी ऐसा मौका होता है तो पत्नी अपने पती को निश्चित रूप से दिरेज बंदाती है कि चिंता ना करो भगवान सब ठीक करेला मेना देजी भी अजमाल जी महराज ने समझाया बोले पिया जी चिंता ना करो ना अब बारा साल तक द्वारी का दिश्चा दर्शन किया एक बार मैं बोल रही हूं तेर भी बार फिर चले आजाओ और इन बार द्वार करो नात आपने मंदरी इच्छा जरूर जरूर पूरी करेला बाजरी ने लाडू बनार दिया अजमाल जी महराज ने दिया बोले भगवान ने भोग लगाई जो और भगवान ने सचे मन सु प्रार्तना कर जो अजमाल जी महराज फिर द्वारी का रे रस्ते रवाना हो गया सरदी गर्मी बरसात उलबाना पाड़ा ठका पावाँ में छाला पड़ गया एक सामरियारी आस लिया अजमाल जी महराज बेता गया बेता गया एक दिन द्वारी का देश्ते मंदीर रे आगे जा हाथ जोड़ खड़ा हो गया बोले भगवान बारा बारा साल तक आयो ये मारी नहीं सुनी तेर भी बार फिर आ गयो और इस बार ये भी नहीं सुनी तो थारी चोकट पर मातो पटक पटक मर जाओ ला पर पाचो गर ना जाओ आर अरे हाथ जोड़ ने अर जिकरू जी आयो था दे बार ने क्योंकि अरे दुनिया महाने मोसा दुनिया महाने मोसा बोले दिकता बदे भार ने केवी अजमल सुनूरी सावरा इतरो मत बनडे मूझी केवी अजमल सुनूरी सावरा इतरो मत बनडे मूझी एगता बदियो मने दिवे तो नहीं घटे था दी नहीं सुने ला भिगन करूला आयो घर सुधार ले दुनिया महाने मोसा बोले दिकता बदे भार ने दुनिया महने मोसा बोले एक ताबर दे पार दे पुले केवे केवे अजमल सुन सावरा इतरो मत बन मूझी और एक ताबरियो मने देवे एक ताबरियो मने देवे तो नहीं घटे थारी पूझी और नहीं सुने ला नहीं सुने ला भिगन करो ला आरी पूझा आरती में भिगन करो ला मर जाओ ला लोगोरो भरोसो उड़ जावे ला थारे उपर सो एक भगत भगवान जी चोकट पर मर गयो पाचो घर ना जाओ बहुत देर हो गई अब भगवान रे आगे अजमाल जी सर पटक पटक रो रहा है अजमाल जी महाराज जी उपर देखे हो तो भगवान जी मूर्ती मुस्कराती हुई देखी और जब मूर्ती ने मुस्कराती हुई देखी अजमाल जी महाराज जी नो क्रोध और बढ़ गयो अब और कुछ हो नी पार्स में वे बाजी दी रह लाडू लाया भगवां में भोग लगाने वास थे अजमाल जी महाराज रीज में वे बाजी दी ले लाडू भगवां जी मूर्ती रह मार दिया मंदीरा पुजारी जी दाड़ता दोड़ता भागता भागता है बोलेगी ठागरा कही खुका मांडो मांडो है अजमाल जी महाराद पुजारी बता देख थे वार कारोना पुजारी बता देख थे वार कारोना तमेतो दर्शने करीवाने आयो जी ओ अमा खमा कमारे कवदे अजी मारा अब बोले पुजारी जी इतना साल हुआ हो आप सुबह साम भोग लगाओ आरती करो आपने तो पतो वैला की भगवान कठे और बड़ी रीस में जो पुजारी जी देख थागराने तो पुजारी खुद डर गया बोले बताओ नी तो एक मिनिट में मंदिर खाली करो पुजारी जी अब सीदो सीदो जवाब क्यान देवे तो ठागर साब गर्मी ज़्यादा पड़ रही है जेट महीनों है और इतनी गर्मी भगवान ने सेहन नी वे तो भगवान अभी समुद्र में विश्राम करने वास्ते गया है पंडित बोल्यों सुनो ठागरा मूरत आगे कहीं लड़ो और सावरी आसू मिलनों वेतो समंदरिया में समंदरिया में पूद पड़ो क्योंकि इन सागर पीपा जी ने मिलिया चार भुजारदार ने भगवान पीपा जी ने मिलिया थाने भी मिल जाची पुझारी जी कहा दियो कि ठागरा समझ में नहीं आवे भगवान समुद्र में विश्राम करण मास्ते गया है गुले तरी बात सुनी अजमल ने समधरिया में कूद पड़ा और सोने का तो मेहल देख्या तीरा पन्ना खूब जड़ा आये सामरे दर्शन दीना सिर पर पट्टी बांधने भगवान रे माथा उपर पट्टी बंदी हुई है माथा उपर सुखून बेरियो है अजमाल जी माराज बड़ा का बका हो गया बोले भगवान के कर दो खबरा मैं तो सुने हो तो कि आप तो बहुत बड़ा आदमी हो आप तो इन तीन तुलोकरा नात हो आप तो बड़ा शक्तिशाली हो और आप इतना बड़ा शक्तिशाली हो तो फिर आपने माथा उपर चोट कैसी है भगवान मुस्तराता कह दिया कि अजमाल थारे जड़ा कई बॉड़ा वगत दुनिया में बोले बगवान हो कई बोले कोई भगत मारे लाडूरी मारदी अज़माल जी बोले बगवान मैं तो भी मूर्थी ने मारी आप्रे चोट गटू लागी तब श्रीहरी विष्णू अजमाल जी महाराज ने समझाया बोले कि देख अजमाल उन मूर्ती में मारो वास नहीं होतो नी तो तू कोई बारा-बारा साल तक धोड़ी आतो अजमाल जी महाराज भगवान ने चर्णों में गिर गया और भगवान ने हाँ चोड़न विंती करने लागा अजमाल जी महाराज जब बगवान ने चर्णों में पड़या तो बगवान अजमाल जी महाराज ने कहो कि अजमाल चिंता ना करना थारे बड़ो विरम दे वेला अजमाल जी महाराज ने उस बात कोई पकड़ लिया तो ले बगवान बड़ो बीरम दे वेला तो छोटो कुण वेला तब शीहरी विश्णू अजमाल जी महाराज ने खेने लगा भोले जद चंदो करेरे आविदे आविदे बनियाब सूँ तो दा की दे विश्णू बरस चोपनो नयो बांस जग बरस चोपनो मास भात वो नयो झान्ध चद उगला परस इक सेट वो नास भात वो झान्ध चद उगला सुनरी जमल थारे पालडे दो दो कावड जूलीला ओ, पानी रो तो धूद बनेला, पानी रो तो धूद बनेला, कूपू पगल्या आंगने बबान के उतार की बात तालियों के साथ में दुनिया महाने मोसा बोले, एक टाबद रेकार ले दुनिया महाने मोसा बोले, एक टाबद रेकार ले अरे हाथ जोड़ने, अरे जिकरूंगने आयो था दे बादने क्योंकि अरी दुनिया महाने मोसाब दुनिया महाने मोसाब बोले दिक्ता बद देखार के भी अजमल सुनू निसावरा इत्रो मत बन रे मूझी एवी अजमल सुनू निसावरा इत्रो मत बन रे मूझी एक्ता बदियो मने दिवे तो नहीं घटे था दी नहीं सुने ला भिगन करूला आयो घर सुना हर ले दुनिया महाने मोसाब बोले एक्ता बद देखार ले दुनिया महाने मोसाब बोले एक्ता बद देफार ले पुढ़ी केवे केवे अजमल सुन सावरा इत्रो मत बन मूझी और एक्ता बदियो मने दिवे एक्ताब्री ऑमने दिवे तो नहीं घटे धारी पूंजी और नहीं सुनेला नहीं सुनेला भिगन करूला अरी पूजा आरती में भिखन करू ला मर जाू ला लोगोरो भरोसो उड़ जावेला थारे उपर सो गेग भगत भगवान जी चोकट पर मर गयो पाचो घर ना जाओ बहुत देर हो गई अब भगवान जी आगे अजमाल जी सर पटक पटक रो रहा है अजमाल जी महाराज जी उपर देखे हो तो भगवान जी मूर्ती मुस्कराती हुई दिखी और जब मूर्ती ने मुस्कराती हुई देखी अजमाल जी महाराज जी आगे क्रोध और बढ़ गयो अब और कुछ हौनी पास में बेबाजीरी राडू लाया भगवान में भोग लगाने वासते अजमाल जी महाराज रीस में बेबाजीरी राडू भगवान जी मूर्ती रे मार दिया मंदीरा पुझारी जी दाडता दोडता भागता भागता है बोलेगी ठाकरा कहीं कुकमाणो मांडयो है अजमाल गिमाराद पुजारी बता देख थे बार कारोना वो पुजारी बता देख थे बार कारोना अपमे तो दर्शने करीवाने आयो जी ओ अब बुले पुजारी जी इतना साल हुआओ आप सुबह साम भोग लगाओ आरती करो आपने तो पतो वैला की भगवान कठे और बड़ी रीस में जो पुजारी जी देख थाकरा ने तो पुजारी खुद डर गया बोले बताओ नितो एक मिनिट में मंदर खाली करो पुजारी जी अब सीधो सीधो जवाब क्यां देवे तो ठागुर साब गर्मी जादा पड़ रही है जेट महीनो है और इतनी गर्मी भगवान ने सेहन नी वे तो भगवान अभी समूदर में विश्राम करने वास्ते गया है पंडित बोलो, सुनो ठागरा, मूरत आगे कहीं लडो और सामरी आसो मिलनो वे तो समधरिया में समधरिया में पूध पडो क्योड़ इन सागर पीपा जी ने मिलिया चार भजारदारने बगवान पीपा जी ने मिलिया थाने भी मिल जाथी पुजारी जी कह दियो कि ठागरा समझ में नहीं आवे, भगवान समुद्र में विश्राम करनमास्ते गया है गुले तरी बात सुनी अजमल ने समधरिया में कूद पड़ा और सोने का तो मेहल देख्या, ठीदा पन्ना खूब जड़ा आये सामरे दर्शन दीना सिर पर पट्टी बांधने भगवान रे माथा उपर पट्टी बंदी हुई है माथा उपर सुखून बेरियो है अजमाल जी माराज बड़ा का बका हो गया बोले भगवान के कर दो खबना मैं तो सुने हो तो कि आप तो बहुत बड़ा आजमी हो आप तो इन तीन तुलोकरा नाथ हो आप तो बड़ा शक्तिशाली हो और आप इतना बड़ा शक्तिशाली हो तो फिर आपने माथा उपर चोट कैसी है भगवान मुस्तराता कह दिया कि अजमाल भगवान वो कही बड़ा भगत मारे लाडूरी मार दी अजमाल जी बोलिया भगवान मैं तो भी मूर्ति ने मारी आपने चोट गटू लागी तब श्रीहरी विष्णो अजमाल की महाराज ने समझाया बोले कि देख अजमान उन मूर्ती में मारो वास नहीं होतो नीं तो तुए 12-12 साल तक धुड़ी आतो अजमाल जी महाराज बगवान ने चर्णों में गिर गया और भगवान में हाज च्षूडन विंती करने लागा अजमाल जी महाराज जब बगवान ने चर्णों में तो बगवान अजमाल जी महाराज ने क्यों कि अजमाल चिंता ना करना थारे बड़ो बिरम दे वेला अजमाल जी महाराज ने उस बात को ही पकड़ लिया तो ले बगवान बड़ो बीरम दे वेला तो छोटो कुण वेला तब शीहरी विष्णू अजमाल जी महाराज में खेने लागा बोले जद चंदो करेरे आविदे आविदे बनियाब सूँ तुदा की जेविशी बरस चोपनो नयो बास जद बरस चोपनो मास भाद वो नयो चांद चत उगेला सुनरे अजमल ठारे पालडे दो दो ताबर जूलेला ओ पानी रो तो धूद बनेला पानी रो तो धूद बनेला कूकू पगल्या आंगने बबान के उतार की बात तालियों के साथ में दुनिया महाने मोसा बोले एक टाबर रेकार ले अजमाल जी महराज भगवान रा कॉल वचल कर अजमाल जी वापस अपने घर आ जावे कुछ समय बाद में मेना देजी बीरम देजी ने जन्म दियो और उसके कुछ समय बाद एक दिन रात रा चौदा सो एक सक्री साल भादवे महीनेरी दूज की रात चंद्रमा हो गयो चारों तरफ तूफान आयो और अजमाल जी महराज रे आंगने में वीरम देजी रे साथ में एक बालक आ और पौट गयो बड़ी अजमाल खरवतार की जै अजमाल जी महराज रे आंगने में भगवान रे वचन अनुसार कुंकूरा पाओं मंडिया गर्रों सारों पाणी दूद बन गयो चारों तरफ रोश्टी हुई आटा आशों गरजना हुई पर भगवान आजमाल जीर जबांगने में आया तो भग लोग लिख्योए खमा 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 हो कवरी अजी माल राज खमा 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 हो कवरी अजी माल राज खाने तो पूजे राज स्थाने जीयो गुजे राती जीयो ओ खम्मा गणी गणी खम्मा राजा रामसापीर ने ओ भातरवादी तूझी चाननी अचमल घड अब ताद लियो भादरवारी दूझे चाले लिए अजमल घर अविता दिली यो कूपू पगिल्या मांड सावरी यो पालनिये में पोड़ी गयो कूपू पगिल्या मांड सावरी यो पालनिये में पोड़ी गयो दो दो बालकि देखि पालनिये सगला अजरजी भगिलागा बार काना तिरी लिला देखि बार काना तिरी लिला देखि अजि मली मनी में हारी शाया आने दो पूझे राजस्ताने जीयो दो जी राते जीयो ओ खमा गणी गणी खमारा जारा अमसा जनी गणी खमारा जारा अमसा पीद में गणी गणी खमारा जारा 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 हिए बारा काना तिरी जीयो पहलो पर्चो पिता अजमल जी ने दीनों कुणकोडा पगल्या मंडाया और दूजो दूजो पर्चो माता मेना देने दियो उफन तो दूद दूद दबायो दो दो बाण की देखी पालनिये मेना देशन का लाई ओ कई जादू ओ यो घर में माता मन में घबराई मारी शंकान मिटाई लीला देखी शाम सुन्दरी लीला देखी शाम सुन्दर दी इबने आयो है तवाब हमें तो फुजे राजस्थान जीयो खमा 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 हो खमा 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 राजा रामसा